केले दोस्तों चलिए करेंट अफेर्स के एक नए टापिक चलते हैं करेंट अफेर्स का टापिक है सर्यू नहर राष्टी परियोजना तो इसके हम कुछ मेंट पॉइंट देखेंगे देखेंगे प्रधान मंत्री नरेंद मोधी 11 दिसंबर यानि की कल के दिन उत्तर प्रदेश के बल्डाम पुर जिले में 9802 करोंड रूपे की सर्यू नहर राष्टी परियोजना का उधगाटत करेंगे आईए हम समझ लेते हैं सर्यू नहर परियोजना देखिए सर्यू नहर परियोजना जो है उत्तर प्रदेश की सबसे बड़ी परियोजना है इसमें उत्तर प्रदेश के बहराईच, गोंड़ा, वस्ती, स्रावस्ती, बल्डामपुर, संत, कभीर नगर, सिधार्थ नगर, गोरखपुर और महराज गंज के 25 से 30 लाख किसानों को लाफ मिलेगा इस नहर से 14.04 लाख हेक्टेयर भूमी में सिचाई की सुब्धा होगी परियों के बारे में समझ लेते हैं कौन सी नदिया जुड़ी हुई हैं इस परियोजना के इताहत पांच नदिया जुड़ी हुई हैं घागरा, राप्ती, बारगंगा, सर्यो और रोहडी चलिए नहर की लंबाई भी देख लेते हैं, नहर की लंबाई को 6600 किलोमीटर है और इन्हे 318 किलोमीटर लंबी मुख नहर से जोड़ा गया है इस नहर की टोटल लंबाई है 6600 किलोमीटर, परियोजना का इतिहास भी देख लेंगे देखे 78.68 करून रुपे की लागत से 2 जिलो में सिचाही सुधा प्रदान करने के लिए 1978 में इस परियोजना को छोटे पैमाने पर सुरू किया गया था वर्स 1982 में इसका विस्तार 9 जिलो में किया गया और इसका नाम बदलकर सर्यू नहर राष्टी परियोजना कर दिया गया और इस परियोजना के लागए 2021 तक बढ़ाकर 9802 रुपे या 802 करूर रुपे कर दिया गया सर्यू नदी क्या है देखे सर्यू नदी उत्राखंड की बागेश्वर जिले में नंदा कोट परवत के दच्छिड में एक पहाड़ी से निकलती है या कपकोट सेरा घंट और बागेश्वर कस्पों से होकर बहती है और अंत में पंचेश्वर में सारदा नदी में गरती है जो भारत नेपाल सीमा पर इस्थित है इसके बाद या उत्तरपतेश के सीतापुर्जिले में घाघरा नदी में मिल जाती है लोवर घाघरा को सर्यू नदी के नाम से भी जाना जाता है खासकर जब यह अध्या सहर से होकर बाती है रामायन में इसी नदी का कई बार उल्लेख किया गया है